असाम कुंस दॉक्टर फेजान, आज का इंपॉर्टन टॉपिक विबाद करने से पहले मैं बताता चलूँ कि मुझे नौ से दस साल हो गये हैं डेंटिस्ट्री प्राक्टिस करते वे और इसमें से छे साल मैंने ओलर सर्जरी भी पढ़ाई है एक डेंटल कॉलिज में क्योंकि मुझे पढ़ाना डेंटिस्ट्री और प्राक्टिस करना दोनों बहुत पसंद हैं तो मेरे टाइम बहुत अच्छा गुज़रा है मेरा MSC और इंप्लांटोलोजी में है और मैं इंप्लांस में डिप्लोमेट भी हूं कोई 14 साल पहले जब डेंटिस्ट्री में एंटर में अब्जर्फ किये हैं प्राक्टिस करते और पढ़ाते और अच्छा शूरु से स्टार्ट करते हैं जब आप एड्मिशन ले रही होते हैं जिस बंदे के पास थोड़े से पैसे हैं वो किसी ना किसी प्राइवेट मेडिकल डेंटल कॉलेज में एड्मिशन ले लेगा हर और रोज कोई ने डेंटल कॉलिज खुल रहा है और उन सब को बच्चे चाहिए तो जो भी आ गया रखे जाओ और अगर नहीं आ रहा है बच्चे तो फ्री लैपटॉप या कोई प्रिंटर बाड़ दें कोई इंटर्वु में कोई परस्नालिटी चेक नहीं होता है कि क्या ये इनसान वाकई डॉक्टर बनने के लाइक है या नहीं है क्या इसके कोई ट्रेट है जो दिखाता है कि इनसानों की मदद करना चाता है भार की इनसानों के लिए आपको एक होलिस्टिक सी अप्रिकेशन बनानी पड़ती है इसमें वो देखते हैं कि आपके कैंडिट के परस्नल लाइफ एक्सपिरिंसिस क्या है उसके परस्नल एट्रिब्यूट्स क्या है कैरेक्टर किस किसम का नजर आ रहा है तीसरा कम्यूनिटी सर्विस इसने कोई किया है नहीं की चौथा परस्नल स्टेट्मेंट एक आपकी चीज़ होती है कि एन्डेट्स से देखने चाते हैं कि वो चाता है कि लाइफ में यहां क्यों अप्लाई कर रहा है यह सब चीज़ें देखी जाती हैं मार्क्स के अलावा और स्कूल के भी एम जालक होते हैं कुछ स्कूल कहते हैं कि हमें क्लिनिशन्स ही बनाने हैं और कुछ स्कूल कहते हैं कि हमें प्रोफेसर्स बनाने हैं फ्यूचर जब आप graduate करते हैं तो शाम में आका पेशेंट तो आ नहीं रहा होता तो आप सुबह अप्लाइ करते हैं नौकेरों के लिए पढ़ाने के शौक के लिए नहीं कर रहे हैं जातर लोग पैसे के लिए कर रहे हैं तो इसी तरह काफी लोगों की वो drive नहीं होती वो patience नहीं होता व अगर खुद नहीं आता तो पच्छों को क्या सखाएंगे इसी वज़ाए से students क्लास में इंगेज नहीं होते और motivated नहीं होते देंटिस्टी करने के लिए students की proper counseling टाइप चीज तो कोई है ही नहीं बिचारे जैसी graduate करता है सड़क पर खड़ा हो जाते हैं सारे graduate और एक black screen होती है उनके सामने future हों का पता ही नहीं क्या करना है और कोई खास multi-disciplinary approach नहीं सिखाए जाता हमें सिर्फ सिखाए गया quota system, operative में गया dose of filling, surgery में गया पचास extraction सब इसी पर focus करते हैं और इसी को आगे promote या push किया जाता है बजाए से quality of work से खाएं और उस पर focus करवाएं इसके एक ये भी वजाए क्योंकि ये faculty के promotion से भी link है कि फलाना department के सब साधा patient हुआ है बेशक फारख काम किया वाओ लेकिन number of patients में जीत गए लोग पेवकुफों वाली logic बजाए ऐससे कि हम students को पढ़ाएं कि ये नई research चाहिए और अब ये नए established protocols हैं हम सिर्फ वो follow करेंगे जो hod कहेगा अब बेशक HDJ वो पुरानी को 1947 की चीज़ें पढ़ा रहा हूँ वही सच है पास भी तो होना है ना पांस साल forward करें तो अब नए graduate हो गया निया batch of dentists जिसका काम average at best है शाम में तो कुई रहा है किक है नहीं तो अब यही लोग सुबा के नौकरी के लिए apply करेंगे वही cycle करना चाहिए कि क्या steps हम लें जिसकी वज़ा से education थोड़ी बेतर हो ताकि अच्छे quality of dentists भार भी सबसे पहला काम ethics, patient confidentiality, professionalism इसके subjects introduce करें ताकि quality candidates निकले जिनको पता हो कि सही काम क्या है, क्या नहीं है, क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, और क्य प्लाए का tissue paper आता है, जरा quality वाला, हमारे वन प्लाए का जो मास्क है वो पना देंगे बच्चों को और खुद भी पहलेंगे, भेतरीं disinfection और बहतरीं cross infection control हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, जब OPD में cost cutting चल रही है, और top level infection control नहीं हो रहा, तो बच्चे यही सीखेंगे, और क्लिनिक में भी यही करेंगे, आप लोगों ने Phantom Head Lab का सुना है, यह वो कमरा है, जो सिर्फ PMDC के inspection के दिन, मुन्ना भाई MEBS style जो है, सारे बच्चे बैठे होते हैं, उस दिन दर्वाजा खुलता है, सब को हमाँ बढ़ा देते हैं, PMDC से आती है, inspection अच्छा बढ़ा है, यहां स्टूडेंट्स हैं, वो Phantom पर काम करें, उस पर सीखें, और indirect vision सीखें, प्लीज इस कमरे को regularly use करें, very important बात, house job में एक और rotation होनी चाहिए, जिसमें एक ही बंदा, patient का diagnosis करेगा, उसी की evaluation करेगा, उसी का treatment plan बनाएगा, उसी की सारी departments वाले treatment करेगा, और उसी को follow up करेगा, जिस Crown seat हो रहा है, नहीं हो रहा है, और अगर सही है, तो सिमेंट कर दो, उसके पैरों के नीचे जमीन निकल गई है, और वो आपको डडर के बोल रहा है, सर वो लगा तो मैं दूंगा, लेकिन प्रॉस्थो की rotation जो थी, वो पहली वाली थी, तो मतलब वो एक साल हो गया, वो किया तो क्या करूँ मैं इस graduate का? बहुत ही important बात, मैं भी इस पूरी वीडियो की सबसे important बात, classes रखनी चाहिए ताके house officers को ये बताएं कि how to establish and run clinics, business side of dentistry, ताके 5 साल जो सिखाया है, जो skills सिखाया है, जो knowledge दी है, इसको ये income बे कैसे convert कर सकते हैं, दुआएं तो मिलेंगी, लेकिन पैसे कमाने हैं घर चलाने के लिए, कैसे clinic खोलने हैं, कब clinic खोलने हैं, कहां से instruments लेने, कहां से material लेने, कौन से labs हैं, किस तरह market कर सकते हैं आप अपने आपको और किस तरह नहीं कर सकते है market अपने आपको, ये सब कुछ सिखाना चाहिए, ये dental education के अंदर, house job के अंदर core component होन chair position, body posture, ये तीनों चीज़ें इंप्रूव होती हैं लूप्स पहनने से, तो लूप्स almost compulsory करते हैं सबनों के लिए, 10-10 लाग जब fees दे सकते हैं तो 10,000 रुपे के Chinese लूप्स भी ले सकते हैं, और वो आराम से काफी साल चलते हैं, ताकि कोई भी student OPD में एंटर ही नहीं हो सकत दर है beautiful field है, please students को perio की importance का बताएं, ताकि वो MSC in perio को MSC in scaling ना समझें, जो किसी भी organization को छोड़े, उसका एक exit interview होने चाहिए, और confidential होने चाहिए, और लेना भी top level बंदे को चाहिए, मतलब अगर principal भी किसी department का head है, तो वो भी नहीं लेस था, उसके भी ओपर health sciences का head लेगा, त पूछें, कि भाई आप क्यों छोड़ के जा रही हैं जागा, और ये बिल्कुल confidential रहे ताकि वो खुल के बता सके, maybe वो अपने personal reasons के लिए छोड़ के जा रहा हूँ, maybe ये आपके organization के अंदर कोई tweaking, कोई ironing की ज़रु रहता है, या को toxic environment बंगे, जिसकी वज़वर चोड़ क जा रहा है, हमारे हैं क्या होता है, क्योंकि कोई भी चीज़ confidential नहीं रहती, इसलिए कोई बंदा बताता ही नहीं है, statute से a document होता है, जिसमें rules and regulations लिखे होते हैं, उस organization के, और employees की duties और privileges, दोनो crystal clear साफ साफ में लिखे होते हैं, तो ना employee institution को, और ना institution employee को for granted ले सकता है, तो employees को पढ़ा दें, उसको पता नहीं क्यों सब छुपा कर रखते हैं, इन्हीं पता नहीं लगना चाहिए, कितनी जुटी हैं, और यह क्या क्या इसकी privileges है, employees के लिए किताब है, employees को देखने दे, सामने रख दें, एक annual evaluation report होने चाहिए, जो non clinical faculty की अलग होने चाहिए, और clinical faculty की criteria अल वज़ा से, या बहुत पैसे मिल रहे हैं आपको, या सिकाय बहुत जा रहा है, लोग फिर भी नौकरी छोड़ते हैं, तो लोग इसे नौकरी छोड़ते हैं कि उनकी कोई professional growth नहीं हो रही है, उनको कुछ सीखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि उनके HRD को administrative affairs तो बहुत और कोई किसी को नहीं जानता, इसका मतलब कोई मसला है, administration को देखना पड़ेगा कि क्या मसला है, वरना student सफर करेंगे, faculty सफर करेंगी, patient सफर करेंगे, और organization itself भी सफर करेंगी, अच्छा क्योंकि साइड department वाले एक दूसरे को जानते हैं, सब दोस्त होते हैं, तो कोई किसी और को कुछ नहीं कहता, इसलिए एक अलग clinical supervision officer, safety officer, quality control officer, कोई भी नामस को देदें आप, वो hire करें, ताके वो हड़ department का quality of work और infection control की जो practice है, वो monitor करें, और जहां को गलती हो, सीधा top level principal के उपर, head of health sciences को जाकर report करें, last point, faculty की जो induction है, वो please merit पे करें, especially clinical departments के अंदर, जिसके अं physiology में distinction से जादा important है, medicine एक dynamic science है, जो constantly update हो रही होती है, तो यह बहुत common है, कि आपने पहले जो medical school में पढ़ा था, अब वो obsolete हो गया है, या अब वो थापित हो गया है, कि यह best treatment नहीं थी, और अब आपको फिर से वो चीज re-learn करनी पड़ेगी, नए concepts के साफ़, मेरी observations और recommendations क सिर्फ एक मकसद है, improvement of dental education and hence the quality of graduates, video पसना है तो शेर करें, youtube और subscribe करें, thank you for watching